पुलिस दूसरों को सेंस ऑफ सिक्योरिटी देती है, लेकिन जब पुलिस के ऊपर अटैक हो जाए और पुलिस के ऑफिसर्स मर्डर होना शुरू हो जाए तो वो लोगों का कॉन्फिडेंस शैटर हो जाता है। स्ट्रेटजी ये अपनाई कि जिस चौक में इंसिडेंट हुआ है इससे अगर छः सड़कें निकलती हैं ना, तो हम छः टीमें बनाएंगे और हर टीम अपनी अपनी सड़क के ऊपर एक एक कैमरा और एक एक डीवीआर को देखेगी। लाखों की तादाद में सीडीआर्स का एनालिसिस किया। जो खातून थी जिसके नाम पे थी 1934 की डेट ऑफ बर्थ थी, तो आप देखें ना 100 साल की कौन सी खातून है इधर जो जिंदा होगी। तो उसको जब बंदे को पकड़ा तो उसने कहा मैंने 1600 सिमें आगे किराए पे दी हुई हैं। इसको स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन थी कि आज इसने इतने बजे बाहर निकलना है। एसपी साहब फरहत अब्बास साहब को अनवर पार्क में उनके घर के सामने जब वो गाड़ी में बैठ रहे थे तो एक जो है ना नामालूम आदमी ने, जिसने हेलमेट पहना हुआ था, अंदर मास्क लगाया हुआ था, रुमाल लपेटा हुआ था, हाथों पे ग्लव्स पहने हुए थे, तो उसने अपनी पूरी आइडेंटिटी कंसील की हुई थी। तो उसने उनको टारगेट किया और उनको जो है ना बिल्कुल पॉइंट ब्लैंक रेंज पे उनको जो है ना वहाँ पे शहीद कर दिया एंड ही वाज मर्डर्ड। और उसके बाद वो मौके से फ़रार होने में कामयाब हो गया। क्योंकि पुलिस दूसरों को सेंस ऑफ सिक्योरिटी देती है, लेकिन जब पुलिस के ऊपर अटैक हो जाए और पुलिस के ऑफिसर्स मर्डर होना शुरू हो जाए तो वो लोगों का कॉन्फिडेंस शैटर हो जाता है। तो इसलिए ये ज़्यादा ज़रूरी था कि जल्द से जल्द मुलजमान को पकड़ के कैफरे किरदार तक पहुँचाया जाए। दो मुलजमान जो हैं, एक जिसका नाम आरिफ आफरीदी है वो, और दूसरा जिसका ताल्लुक बाजौर से है, और दूसरा जो है हिरा उर्फ सना, जो कलीम उर्फ कलीमी जो इनके भाई थे एसपी साहब के, उनकी बेवा हैं। ये दो मुलजमान जो हैं ये इसमें मुलव्वस हैं और इन्होंने इंफॉर्मेशन जो दी सारी, जो इंस्टिगेट किया, जो प्लान किया, जो तैयार किया, वो हिरा उर्फ सना ने किया जो उनकी भाभी हैं, और जो एग्जीक्यूट किया वो आरिफ आफरीदी ने किया। स्ट्रेटजी ये अपनाई कि जिस चौक में इंसिडेंट हुआ है इससे अगर छः सड़कें निकलती हैं ना, तो हम छः टीमें बनाएंगे और हर टीम अपनी अपनी सड़क के ऊपर एक एक कैमरा और एक एक डीवीआर को देखेगी। फिर जिस सड़क से हमें वो फिगर आउट होगा कि इधर से मोटरसाइकिल निकल, अगर उस चौक जिसको जाता है जितनी सड़कें आगे, आप यकीन कीजिए कि it took more than 15 days और इन्होंने कोई हज़ारों की तादाद में डीवीआर्स छाने, लाखों की तादाद में सीडीआर्स का एनालिसिस किया एंड then they अल्हम्दुलिल्लाह, इवन उसमें एक बंदा ऐसा भी था जिसको हमने टच किया, जिसने जो सिम दी हुई थी बंदों को वो 1934 की सिम थी, यानी वो जो खातून थी जिसके नाम पे थी 1934 की, यानी उसकी डेट ऑफ बर्थ थी। तो आप देखें ना, सौ साल की कौन सी खातून है इधर जो जिंदा होगी। तो उसको जब बंदे को पकड़ा तो उसने कहा मैंने 1600 सिमें आगे किराए पे दी हुई हैं। तो इतनी सारी आप समझ लें कि, कि इसमें से जाके दरिया में से जाके आपने सुई ढूंढने वाला काम किया, लेकिन नेक नीयती से किया एंड they arrested. जब वो मौके से जाता है तो आप देखेंगे तो आपको आइडिया होगा कि उसने कैमरे के नीचे पंद्रह मिनट तक वेट किया और जितना उसने अपने आप को कवर किया हुआ है उससे अंदाज़ा होता है कि उसको पता है कि मैं पहचान लिया जाऊंगा। तो जब वो एक रिटायर्ड आदमी है ना, हम सर्वेइंग आदमी है तो हमारा तो सबको पता है कि इन्होंने नौ बजे नहीं दफ्तर जाएंगे, दस बजे चले जाएंगे। रिटायर्ड आदमी का तो कोई सीक्वेंस नहीं होता उसने कितने बजे घर से निकलना है। तो इसका मतलब है कि स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन कहीं से निकलेगी कि आज इसने जाना है तो जाएगा, अदरवाइज तो जिस तरह का कल मौसम था उसमें तो रिटायर्ड आदमी तीन बजे तो सो के उठता है और उसके बाद टीवी देखने लग जाता है कि बाहर क्या करना है। तो उसको हम ये स्टार्टेड फ्रॉम this कि इसका मतलब है इसको स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन थी कि आज इसने इतने बजे बाहर निकलना है। इसमें अभी जो पहलू ज़ेर तफ्तीश हैं जिसके ऊपर इंशाल्लाह सी आई ए पुलिस इंशाल्लाह काम करेगी, वो एक शाहदरा के एरिए में एक आसिफ उर्फ मन्नू नाम का शूटर कत्ल हुआ था, तो उसका भी मुकदमे को हम इंशाल्लाह असर नौ देखेंगे कि उसमें भी कुछ लोगों की इन्वॉल्वमेंट है जो इस केस से रिलेटेड हैं। उसके बाद कलीम जो है इसका रोल हम इसको दोबारा देखेंगे, आल्दो ही is dead, लेकिन उसने जो काम किए हैं कुछ उनको देखने की ज़रूरत है। कलीम को फायर जिसने मारा था उसको देखने की ज़रूरत है। और फिर इंटरेस्टिंग बात है कि इनके घर पे एक उमैर उर्फ उमैरी नाम का एक टारगेट किलर था, हायर्ड असैसिन था, उसने इनके घर के ऊपर एक टाइम पे फायर किया था लास्ट ईयर। और इंटरेस्टिंग बात है कि उसकी एफआईआर जो दर्ज हुई है वो ना कलीम की तरफ से हुई है ना किसी और की तरफ से हुई है। उसकी एफआईआर का मुदई इस कत्ल का मेन शूटर जो है आरिफ अफरीदी है। तो ये एक कॉम्प्लेक्स किस्म की चीज़ें हैं जिसमें फर्दर तीन चार केसेस लिंक्ड हैं जिनको हम इंशाल्लाह आगे एक्सप्लोर करेंगे और कानून के मुताबिक इंशाल्लाह हम कार्रवाई करेंगे। इनिशियली बात समझ आती है वो कोई इस तरह की समझ आती है कि ये जो लड़का है जिसकी हम आरिफ की बात कर रहे हैं, ये तकरीबन तीन साल से प्राइवेट गनमैन था कलीम के साथ। जो ही कलीम की डेथ होती है, इद्दत पूरी होती है, तो तकरीबन ये जो आरिफ के साथ ये जो हिरा उर्फ सना या सना उर्फ हिरा है, ये तकरीबन कोई डेढ़ दो साल से आरिफ के साथ कम्युनिकेशन में थी। You understand what I am saying. तो जो ही उसकी डेथ हुई है, इद्दत पूरी हुई है, तो इन्होंने, क्योंकि ये चाहती थी कि एसपी साहब को जो है ना वो आ, मार दिया जाए, कत्ल कर दिया जाए, तो उसने कहा कि फिर पहले मेरे साथ शादी करो। तो उसने फिर रिपोर्टेडली इसकी बहन के घर में जाके तो वहाँ के एक निकाह का भी एक हुआ, लेकिन उसको things are yet to be verified.